नमस्कार, मैं नीता मिश्रा, एक शिक्षिका। आज आप सबसे कुछ शेयर करने आई हूँ। कोविड 19 के कारण करीब एक महीने पहले से हमने ऑनलाइन क्लासेस लेना शुरू किया। सेशन नया, बच्चे अनजान, कई गाँव और शहरों में फंसे, दूसरे शहरों में फंसे, उन्हें ग्रुप में जोड़ना शुरू किया। सारी सुविधाएँ अचानक से बंद हो गई थी। तो किसी ने घर पर पड़ी स्लेट उठाई तो किसी ने पुराने कैलेंडर को ही ब्लैक बोर्ड बना लिया। आसान नहीं था, क्योंकि हम में से काफ़ी शिक्षक बुज़ुर्ग भी हैं। पर सबका लक्ष्य एक ही था, अपनी बात बच्चों तक सही और कम शब्दों में पहुंचाना। पर हम सबसे नहीं होगा कि बजाय सबने सीख कर जो सिखाना शुरू किया है, ये काबिल तारीफ़ है। अब बात ये उठ रही है कि हम सब सिखाने का दावा कर, दिखावा कर रहे हैं। तो मैं जरा खुलकर बताऊँ कि विषयों के अलावा हमने अपने काम और व्यवहार से ये बताया है कि समय कितना भी बुरा क्यों ना हो, अगर आप चाहें तो रास्ते खुल ही जाते हैं। कठिन परिस्थिति में भी आशावान बने रहें, ये आज के संदर्भ में सबसे बड़ी शिक्षा है। एक महीने के दौरान ही बच्चों से जो बॉन्डिंग बनी है कि संडे के दिन भी क्लासेस के समय वह हमारा इंतज़ार करते दिखलाई पड़ते हैं। और ये मुहिम किसी एक शहर गाँव की नहीं, देश विदेश के सारे शिक्षक टीचर्स एकजुट हो गए हैं कि कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित ना रहे इस दौरान। तो टीम वर्क की इससे अच्छी मिसाल क्या हो सकती है भला। ऐसा नहीं कि बच्चे मोबाइल फ़ोन यूज़ नहीं करते थे, पर आज उनके फ़ोन में कई सारे एजुकेशनल ऐप्स आ गए हैं और वो टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल करना सीख रहे हैं। तो अगर मैं ये कहूँ कि सारे जीवन मूल्यों की शिक्षा हम दे रहे हैं तो ये गलत नहीं होगा। तो अगर कोई आपकी पीठ ना भी थपथपाए तो ये काम आप खुद ही कर लें, क्योंकि हमें अपनी ये कोशिश जारी रखनी है। अपने और बच्चों के बीच के रिश्ते को और भी मज़बूत बनाना है। धन्यवाद।